तो जब मैं चली थी, बहुत सारे डाउट्स लेके चली थी मैं ग्राजुएशन के साथ प्रिप्रेशन करना शुरू किया था मैंने तो डेली नहीं जा पा रही थी उस टाइम और financial condition भी ऐसी नहीं थी कि सोचू कि ये कर लेते हैं फिर जाएंगे डेली तो लगा कि चलो अभी से शुरू करते हैं कॉलेज के साथ सर आपको एक बात बताना चाहूंगे भुपाल में हम लोग रहते हैं या दूसरे शहरों में तो हमारे लिए डेली एक बड़ा एनिग्मा होता है और स्पेशली सिविल सर्विस के वर्ल की ऐसा लगता है कि डेली नहीं जाएंगे तो शायर अपना कुछ नहीं हो पाएगा तो वैसा मुझे भी लगता था बड़ आपको सही बात बताऊं मैं मौक इंटर्व्यू देने के लिए डेली गई थे जब मैं वहाँ स्टेप इन किया मैंने वो एक एरिया है करोल बाग जो हम सुनते रहते हैं पढ़ते रहते हैं वो टेरिफाइंग था मेरे लिए हर बिल्डिंग पे हर जगह इसमें इतना कोर्स ये पढ़ा रहे हैं वो पढ़ा रहे हैं मैंने अपने आपको कहा अगर यहाँ पे मैंने तयारी शुरू क्यों होती न तो नहीं खराग